नमस्कार दोस्तों, मैं गजानर मनकर ट्रिपलम इंडिया में आपका स्वगत करता हूँ ट्रिपलम इंडिया के वे सी तू में एक पार्टिसिपन कम कर्यों करें के पोस्ट पर काम कर रहा हूँ ट्रिपलम इंडिया एक फाश्मार्स dawns ब्र्रोन्पार togetherIS है जिसको launch किया है सरकी मायोड़ी जमें MMM India वो इसे देखा गया तो एक आम आदमे के लिए बना गया है MMM India के बारे में बताना है तो MMM India कोई कमपनी नहीं है गमपनी नहीं तो कोई investment का कोई सवाली नहीं है और नहीं कोई MLM ShopTram बनी है इस डिवालेशन में एक सिस्टम बताया गया है एक सिस्टम की तरह ये काम कर रहा है और इस सिस्टम में हर आम आदमी जो इस ट्रिपल एम में जोइन है वो हर दूसरे को मदद करना जानता है मदद लेना जानता है तो एक छोटी से छोटी से अमौन में यहां बे हर आमद में भाग ले रहा है और एक दूसरे को मदद कर दूए इस सिस्टम को अपना रहा है तो यह जो सिस्टम जो है आज देश के कोने कोने में फैल रहा है तो आईए चरा इस सिस्टम के बारे में हम जानता रह लेते हैं और इस सिस्टम फैलने का एक बहतरीन कारण है पॉम्पिटर टेकनलोजी हो और पॉम्पिटर टेकनलोजी को अज़र से यह आज मिशन देश के कोने कर रहा है तो आईए देखे कि Triple M India किस तरह से वर्क कराएं जैसे कि हम जाएंगे यहाँ पे आप देख रहे हों कि जैसे कि हम वेब लिंक में Triple M India dot in यह website को डाल देंगे और Logging Virtual Account में जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमें दिखाई देगा कि यह पेज को लेगा जिसमें बताया गया है email id और अपना password जैसे हमने जैसे यह मेरा email id है और यह मेरा password है जिसको हम sign in करेंगे तो इस प्रकार से हमारे mobile पे एक confirmation code आएगा SMS code बताया है जिस SMS code पे जो number देया गया है जो हमारे mobile number पे आता है उसको यहां पे हम लोगिंग करेंगे तो इस प्रकार से हमें प्रोसेट बीजाना है प्रोसेट को क्लिप करके हमने डेस्टॉप को जाना है जैसे डेस्टॉप का पेच खुलेगा हमें आगे की कारवाई करने है अब यहां पर आप देख रहे हों कि हमारा तो सिस्टम जीस तरह से चल रहा है यानि कि प्रोवाईड हेल्प मदर देना और गेट हेल्प मदर लेना तो इस दो बटन के आगर पर यह पूरी सिस्टम चल रहा है और जिसके उपर हम देखते वहने भी है, डेश्टप है यहां पर और एक वाल्म है पार्टिसिपेंट और यह मावरो का है और एक अकाउंट का है जैसे हम यहाँ पे लौगिंग कर देते है लौगिंग करने के बाद participant का detail डाल देते है detail डालने के लिए है हम participant में जाते है और उसके बाद उनका जो detail है detail लाते है और उसके बाद जो column आता है account का जो आ रहा है system account system account में हम देखेंगे कि आप एक column खुल रहा है जिसमें हमें bank detail डालना है जैसे हम website में add करके यो button है उसको click करेंगे तो इस प्रकार से एक page खुल रहा है जिसमें हमने उस participant का पूरा bank detail डालना है और जैसे हम आगे का procedure पूरा हो जाता है bank detail का तो फिर से desktop में आगे उस बंदे के लिए यहां पे बताया गया कि buy more तो उसके लिए हम buy more करते है जैसे कि आप यहां पे link बताई है जो दो तिन link आई है जैसे हम buy more करते है तो पूरा procedure खथम होने के बाद इस तरह से एक green pocket दिख रहा है जिसमें बताया गया है उस बंदे का नाम उसकी amount और उसकी date of creating बताई गयी है और जैसे जैसे आगे सिलसला आगे जाता रहता है उस प्रकास से ऐसी एक जो link आती है जिसमें बताया गया है कि get help या तो कोई fund के बारे में बताया गया है जैसे कि यहां पर अब यह मेरी एक link है जिसमें यहां बताया गया है कि सफ़त महमत अलाम जिसने मेरे account में यहां पर लिखा गया यू यानि कि यह मेरा account है मेरे account में 6 रुपर डाला है अब उस बंदे ने यहां पर देखिए कि एक receipt दिफर गया है जिसको हम click करेंगे तो दिखेगा कि उस बंदे ने मेरे account में जो पैसा डाला है उस पैसे की यह receipt बताया गया है तो यहां से पता चलता है कि उस बंदे ने हमारे खाते में पैसे डाले है या नहीं और इसकी तारीकोंगर सब यहां पर mention है और रही बात confirmation के आती है जैसे यह बटन खुलने के बाद यहां पर एक column खुलते है जिसमें बताया गया हम सामने वाले बंदे के लिए time भी extend कर सकते है अगर उसने पैसर डाला है तो उसको हम confirm भी कर सकते हैं तो इस प्रकर से पूरा detail है यह legal तरीकर से यहां पर बताया गया है कि किस तरह से यह triple m work कर रहा है दुसरी बात आती है मावरो की यहां पर पेच खुला है जिसको मैंने क्लिक कहता मावरो में अब यहां पर बताया कि यह है कि जितने भी मेरे participant है या तो मेरी idea लगी हुए है यह कुने में हम देख सकते है और यह यहां पर लिखाई देती है यह creating date है और यहां पर release date है और इसमें हमें बता दिया जाता है कि आज के तारिक में यहां पर हमारे कितनी राशी यहां पर जम्मा है तो यह जो कॉलम है यह कॉलम ऐसा है यहां पर हम देख सकते हैं कि हमारे आज के तारिक में यहां पर कितनी राशी जम्मा है तो जैसे हमरे रिलेजिन डेट आती है उसे सबसे हम यहाँ पर बटन दिया गया है गेट हेल्प उसमें गेट हेल्प में जाके हम मदद मांग सकते है यानि कि मदद गेट हेल्प में जाके पुरा प्रोसेजर है आगे कैसे कैसे जाना है उसे सबसे कार्यकरम चलता रहता है और जितनी भी हमारे राशी यहाँ पर जमा है उस राशी में से हम पूरी की पूरी राशी याने या तो हमें जितनी राशी की जड़ों थे उस राशी को यहां पर क्लिप करके हम यहां से हेल्प माँख सकते हैं तो इस प्रकार से यह ट्रिपल एम काम करता रहता है आज बहुत लोग ऐसे हैं जिनको बहुत पेसर आ रहा है सर्गे मावरी जी का में शुक्र गुजार हूँ और अलेक से सर का भी शुक्र गुजार हूँ जुन्य ने ये रास्ता मुझे दिखाया है और जिसको मैंने अपनाया है Thank you, thank you very much